नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Prettycorner में। और आज की इस वीडियो में हम लोग कामिका एकादशी की बहुत सरल तरीके से पूजा करेंगे और आपको मैं इसके महत्व के बारे में भी बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले ये देखिए, हम इस तरीके से एक चौकी बिछा लेंगे और उस पर पीले रंग का कपड़ा बिछा लेंगे। पीले रंग का हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप लाल भी बिछा सकते हैं। तो इस तरीके से आप पीले रंग का कपड़ा बिछा लीजिएगा चौकी पे। और ये देखिए, ये थोड़े से तिल के दाने रखकर हम इस पे जो है हमारे गणपति महाराज को आसन दे देंगे। चावल का प्रयोग नहीं करते हैं एकादशी की पूजा में, आप तिल का ही प्रयोग कीजिएगा। और आप जब कथा सुनेंगे तो भी आप तिल के दाने ही हाथ में लेके जो है एकादशी की कथा सुनिएगा। और ये देखिए, अब मैंने विष्णु भगवान को भी यहाँ पे जो है विराजमान करवा दिया है। और जो है आप चाहें तो लड्डू गोपाल जी के स्वरूप को भी यहाँ पर रख सकते हैं, उनको भी बिठा सकते हैं पूजा में। और ये मेरे पे विष्णु भगवान की एक और स्वरूप हैं लेटे हुए में, तो मैंने ये भी रख लिए हैं। और ये देखिए, ये हैं शालिग्राम भगवान जी। आज की जो कामिका एकादशी है उसमें शालिग्राम जी और तुलसी माता का विशेष महत्व होता है, उन्हीं की पूजा जो है ज़्यादा रूप से की जाती है। अब ये देखिए, मैं हल्का सा गंगा जल का छींटा देते हुए सभी भगवान को जो है स्नान करवा दूंगी। आप चाहें तो कच्चे दूध से या पंचामृत से भी स्नान करवा सकते हैं। अब यहाँ पर हम जो हमारे गणपति महाराज हैं उनको वस्त्र स्वरूपी कलावा अर्पण कर देंगे और साथ में हम भगवान जी को लाल रंग का फूल चढ़ा देंगे। गणपति महाराज को विशेषकर लाल रंग का फूल प्रिय होता है। अगर लाल रंग का मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप कोई भी चढ़ा सकते हैं। तो मुझे आज मिल गया था तो मैं यहाँ लाल रंग का फूल और ये ध्रुवा घास चढ़ा रही हूँ, जो कि हमारे गणपति महाराज को बहुत प्रिय है। और अब हम तिलक कर देंगे गणपति महाराज को। इस तरीके से मैंने तिलक कर दिया है। अब यहाँ पे हम वस्त्र रूपी कलावा भगवान विष्णु को भी चढ़ाएंगे। अगर आपके पास जनेऊ हो तो आप जनेऊ भी ज़रूर चढ़ाइएगा। और ये जो शालिग्राम का जो मैंने श्रृंगार किया है इसकी वीडियो भी चैनल पर आपको मिल जाएगी, आप ज़रूर देखिएगा। साथ में हम शालिग्राम जी को और जो विष्णु भगवान की और दूसरी प्रतिमा है या और भी कोई देवी देवता भगवान आपने बिठाए हैं पूजा में, तो उन सभी को इस तरीके से कलावा अर्पण कर देंगे हम वस्त्र रूपी। और उसके बाद हम सभी को यहाँ पर तिलक कर देंगे। तो हम विष्णु भगवान की प्रतिमा वगैरह को चंदन का तिलक करेंगे। आप चंदन का ही तिलक कीजिएगा, रोली का तिलक नहीं करते हैं। भगवान विष्णु को चंदन प्रिय होता है, तो इसी तरीके से हम सबको यहाँ पर चंदन लगा देंगे। चंदन आप सफ़ेद या पीला कोई सा भी ले सकते हैं। इस तरीके से हमने शालिग्राम जी को भी चंदन लगा दिया है। और अब यहाँ पे मैं पीले रंग के फूल अर्पण कर रही हूँ भगवान विष्णु को। जैसा कि आप लोग भी जानते हैं, भगवान विष्णु को पीले रंग के फूल अति प्रिय हैं। और ये मैंने और लाल रंग का फूल जो है उनकी माला में लगा दिया है। और इसी तरीके से मैं सारे फूल सभी भगवानों को अर्पण कर दूंगी।
तो आपके पास जो भी आपको इजीली अवेलेबल हो फूल वगैरह वो आप ले लीजिएगा, क्योंकि भगवान भाव के भूखे होते हैं। तो आप अपने मन से, श्रद्धा से, भाव से भगवान का पूजन करें और इस टाइम पे आप भगवान विष्णु का नाम लेते रहें पूजा के टाइम पे। और ये देखिए, ये मंजरी सहित तुलसी दल है। तो आज के दिन जो है मंजरी सहित तुलसी दल चढ़ाया जाता है भगवान विष्णु को। इनकी कथा में भी भगवान की में आज तुलसी जी का विशेष महत्व बताया गया है। और अब यहाँ पे मैंने दीपक रख लिया है। तुलसा जी की पूजा करने से आज के दिन ऐसा कहा जाता है कि यम का जो है भय होता है वो भी नष्ट हो जाता है, ब्रह्म हत्या का भी दोष नहीं लगता है। और अगर आपके पास शंख हो तो आप पूजा में शंख ज़रूर रखें। शंख भी आपकी पूजा में रखते हैं और पूजा करते हैं और उसे बाद में अगर आप बजाते भी हैं तो भी ऐसा कहा जाता है घर में जितनी भी नेगेटिविटी होती है, नेगेटिव ऊर्जा होती है, सब खत्म हो जाती है। तो आप यह जो शंख है उसका भी पूजन ज़रूर किया कीजिए। शंख को भी अपने घर में जो है आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। और अब हम यहाँ पर धूप लगा लेंगे। तो दीप धूप दिखाकर हम लोग भगवान का पूजन करेंगे। यहाँ पे मैंने पेठे की मिठाई ली है और उसमें तुलसा दल ज़रूर रखिएगा आप जो भी भोग लगाएं, और भगवान को भोग लगा दीजिएगा। और उसके बाद धूप दीप दिखाकर इस तरीके से भगवान की आरती गा लीजिएगा। और यहाँ मैंने पेठे की मिठाई इसलिए रखी है ताकि अगर व्रत वगैरह हो तो भी आप आसानी से खा सकते हैं। तो इस तरीके से आप पेठे की मिठाई है, दूध से बनी मिठाई है, पीले रंग की कोई मिठाई है, भगवान को ज़रूर चढ़ाएं। सब भगवान का मुंह झूठा करें। और अब यहीं पर बैठकर कुछ हाथ में दाने लेंगे हम तिल के, और हम ये देखिए जो एकादशी की हमारी कहानी है, कथा है कामिका एकादशी की, वो कर लेंगे। मैंने कथा का वीडियो ऑलरेडी चैनल पे डाल रखा है, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप बहुत ही सरल तरीके से कामिका एकादशी की पूजा कर सकते हैं। तो आपको मेरी पूजा कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।